नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेशाज पांच मई गुरुवार शाम साथ बज़ोई राजस्थान की खास खबरी राजदानी जैपुर के सदर्थानक शेतर में महरों के महले में डबल मर्डर होने की जानकारी सामने आई है सूशना पर पुलिस मौके पर पहुंचे और FSR टीम को मौके पर बुलाकर साक्ष जुटाए पुलिस ने दोनों के शवों को अस्पताल की मोर्चरी में रखवाया है खटना के बाद इलाके में संसनी फैल गई पुलिस ने बताया कि यवक और युवती की हत्याकर हत्यारे ने खुद ठाने में आकर इसके जान करी थी सूशना पर पुलिस मौके पर पहुंची युवक की पहचान सोनो और युवती की पहचान पूनम के रूप में हुई है पुलिस ने बताया कि दोनों मृतक आपस में भाई बैन थे दोनों की धारदर हतियार से हत्या करना सामने आया है पुलिस ने बताया कि आरूपी ने दोनों की हत्या क्यों की इसकी जांच किय जा रही है पुलिस आरूपी हत्यारे से भी पूछ ताश का रही है चितारगर जिले के कपासंथानक शेतर में एक माह ने अपनी तीन संतानों के साथ फांसी पर लटक कर जान दे दी सूशना पर पुलिस मौके पर पहुंचे और एफरसर टीम को मौके पर बुला कर साक्ष जुटाए पुलिस ने बताया कि काच्य खेडी गाम के मार्क पर सिर्थ आरेंटी पोल्टरी फार्म में एक महिलावे तीन बच्चों ने फांसी पर लटके होने के जानकारी मिली थी तलाम जिले में रहने वाली बुरालाल आदिवा से करीब साथ साल के काच्य खेडी रोल पर सिर्थ आरेंटी पोल्टरी फार्म पर रहकर कारे कर रहा था वैं किसी काम से बाहर गया हुआ था जब वापस लोटा तो पत्नी तदह तीनों बच्चे फंदे पर लटके होए थे पुलिस ने बताया कि भूरालाल की पत्नी रूपा पुत्री शिवानी रितेश और किरन चारों फंदे पर लटके हुए थे अंदिशा है कि पहले रूप चपेत में आने से तीन बक्रियों से इत घर में रखा अनाज और समान भी जलकर राख हो गया यह धर्दना का हाथसा सुलाव पंचायत के बेकरिया बड में हुआ बेकरिया बड के बाबू के घर में अचानक आग लग गए इस वरान घर में पांच मां की मासुम भी थी आग को भुजाने का प्रियास कि उन्होंने अंदर फसी मासुम को भी निकाला मगर तब तक वो आग से काफी जुलस गई थी आग में जुलसी मासुम को उसके परिवार के लोग अस्पताल लेकर पहुँचे चाहिलास के दौरान उसकी मौत हो गई बांसवाड़ चले के जाजेपुरा पांच नमबर के पास चाप मरदी में दोस्तों के साथ नहा रहे दो योगों की डूबने से मौत हो गई हाथसे में 22 वर्षे रतलाम के अलोट निवासी असलम और लखारा वाड़ा नई मस्जिदक शेतर में रहने वाले 22 वर्षे अधनान की मौत होई है दोनों ही अपने छे दोस्तों के साथ नदी में नहाने गए थे नदी में गहराई कम थी लेकिन बीच में गहरा गड़ा था अधनान गहराई में चले जाने से डूब गया इसे देख असलम उसे बचाने बड़ा लेकिन वह भी डूब गया दोनों की आवाज सुनकर बाकी दोस्त मदद को आए लेकिन तलाश नहीं पाए बाद में स्थानिय तेराग की मदद से दोनों के शव बाहर निकाले गए दोस्तों ने जीवित होने की आस में पेड़ से पानी निकालने की कोशिश भी की दोनों को अस्पताल ले जाए गया जा कोल्डरिंग पिलाने के बहाने खेत में ले गया और उसके साथ दुशकरम कर उसके शव को सूखे कोई में फैंक दिया। खतना चौबिस मार्च दोहजार एक्टिस में नदबई थाना इलाकी की है। आठ साल की बच्ची घर के बाहर खेल रही थी तबी वहां गाम का ही रजनेश नाम युवक आया और वहे बच्ची को कोल्डरिंग पिलाने का बहाना बना कर बहला फुसला कर ले गया। वैगा घर में ही फंदे से जूल गया, घर में बिमार पिता सोता रहा जिसे लड़के के फांसी से जूलने की भनक भी नहीं लगी। कई घंटों तक दुकान नहीं लोटनें पर ताउने भतीजे को फोन लगाया लेकिन उसने फोन रिसीव नहीं किया। घर पर पता चला कि ये वक्त उसके कमरे में अराम कर रहा है। वहां वाज लगाने पर उसने जवाब नहीं दिया। अशंका हुई तो परिवार के लोगों ने रोशंदान से जहांका जहां ये वक्त के फंदे से जूलने का सच पता चला। दरवाजा तोड़कर परिवार ने शव बाहर निकाला। पुलिस ने बताया कि अजए घर से नई अबादे सी तो दुकान पर पहुंचा। दुकान खोली और कुछ देर बैठा। इसके बाद वह दुकान से घर चला गया जहां से काफी देर तक दुकान पर नहीं लोटा। खर पर उसने फांसी लगा कर आतम हत्य कर ली पुलिस मामले की जांच कर रही है। दुलपु चले के कॉलारी थाना पुलिस ने महिला से रेप करने वाले एक तांत्रिक को गिरफतार किया है। और उपी ने 28 सप्रेल को इलाज की बहाने महिला से दुशकरम की खटना को अंजाम दिया था। और उपी ने इसका वीडियो भी वाइरल किया था। पुलिस ने बताया कि उत्तर प्रदेश के आगरा चले के मलपुरा थानाक शेतर की 35 वर्षे महिला कॉलारी थानाक शेतर की एक गाम में जाड़फों को करने वाले तांत्रिक के पास उपचार करवाने आई थी। तांत्रिक वीजे सिंग ने महिला सी उपचार के नाम पर 15,000 पे ठक कर दुशकरम की खटना को अंजाम दिया था। और उपी ने वीडियो बना कर वाइरल भी किया था। पुलिस ने बताया कि पेडित महिला ने नामजद तांत्रिक के खिलाफ पुलिस में मामला दर्स करवाया था। कैनरा बैंक ने ऑफिसर्स के पदों पर वेकेंसी निकाली है जिसके तैथ डिप्टी मैनेजर, असिस्टेंट मैनेजर, जूनियर ऑफिसर के पदों पर इंटर्वियो के अधार पर भरती किये जाएगे। इसके लिए बाइस से तीस साल तक की उमर के ग्रैजुट कैंडिडेट्स बीस मही तक आफलाइन अवेधन कर सकते हैं। कैनरा बैंक में सेलेक्शन के बाद उमीदवार को हर महीने पचास हजार के साथ हर महीने भत्ते दिये जाएंगे। कैनरा बैंक में निकली भरती के लिए उमीदवारों का सेलेक्शन इंटर्विव के जरिये किया जाएगा। कैनरा बैंक भरती 2022 के लिए अवेधन डाक के जरिये करें। उमीदवारों को अवेधन फॉर्म रिजिस्टर डाक या स्पीड पोस्ट से करना है। बूंदी की सदर्थाना पुलिस ने कॉंग्रिस नेता चरमेश शर्मा सेथ तीन जनों के खिलाफ नामजद और तीन अन्य के खिलाफ मुकदमा दर्स किया है जिसमें डूटे मुकदमे में फसाने की धमकी देकर दो लाक रुपे एंटने से इत कई धाराओं में दर्स किया है पुलिस ने बताया कि परिवादी सलब पांडे की बूंदी में आरो रेपेरिंग और सेल्स के दुकान है रिपोर्ट में बताया कि फरवडी महीने में एक युवती अपने पिता संग नौकरी पर रखने की बात करनी आई पांडे ने बिरुजगार युवती को नौकरी पर रख लिया इस दोरान युवती ने काम में कोता ही भरतनी शुरू कर दी ऐसे में पांडे ने उसे टोका जिसके बाद वो जौब चोड़ गई बाद में युवती अपने पिता के साथ आई और दुकान मालिक पर छेड़ चाड़ का रूप लगाया इतना ही नहीं उसे बखशने के लिए उसने दो लाख रुपे की डिमांड बेकी दर्जी रिपोर्ट के मुताबिक उसने नियुवती के साथ आई लोगों जिसमें चरमेश शर्मा बीथे ने मालिक से 10,000 पे ले लिये थे शेशराशी के लिए तबी से चरमेश सहित तीन लगातार दबाव बनाते रहे पुलिस ने मामला दर्सकर जाँच शुरू कर दी है जैपुर्चले के बगरू थानक शेतर में हैंडीक्राफ्ट फैक्टरी में लगी आग पर दमकलों ने गुरुवार सुबे आठ बजे काबू पाया पिशले दस खंटे में दमकल की एक दरजन गाड़ियों ने सौस्य दिक चक्कर काट कर आग भुजाने का प्रियास किया बगरू ने नियूर इकोस्तित पुधार असोसियेट हैंडीक्राफ्ट फैक्टरी में यह आग लगी थी आग की सूशना पर आसपास की फैक्टरियों में हड कंप मच गया सभी क्रामिकों ने फैक्टरी की लाइट बंद कर फैक्टरी को खाली कर दिया आग की सूशना मिलते ही 20 मिनिट में दमकलों का आना शुरू हो गया जो कि सुबह 8 बजे तक यह सिलसिला चलता रहा आग इतनी बेशन थी कि आग की लप्ते 200 मिटर उंचाई तक जा रही थी आग से करोडो रुपे के नुकसान का अनुमान लगाया जा रहा है पुलिस ने आग लगने के कारणों की जांच शुरू कर दी है झालता रहा है